नमस्ते दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे ये मेरा सेकेंड वीडियो रेसिपी है आपको पसंद आये तो इस वीडियो को अपना प्यार देना आज की रेस्पी में में लिट्टी चोखा बनाने जा रही हूँ सबसे पहले कुकर में आलू को उबाल कर दो सिटी लगा लूँगे फिर बैगन और टमाटर को अच्छी तरह से पका लूँगी अब मैं आलू बैगन चोखा जिसके मिक्स करूँगी दो बारी कटे हुए प्याज चोटा टुकडा अधरक का हरी चार हरी मिर्च थोड़ा सा धन या लासन की छे कलियां दो चम्माट सरसों का तेल और सबसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और सालनुसार नमक भी डाल देंगे मैं पहले से इस सत्तू का मिक्षर रेडी रेडी कर ली हूँ जिसमें मैं दो बारी कटी हुए प्याज थोड़ी सी बारी कटी हुए अधर अभाय क करें चांब म थाशन करण्र सबसको अजर मारी कि अकलवान द०्धी दो चम्माट सरसों का पिए और एख निमम्भू दो सु ग्राम सत्तू लें और मिक्ष कर लें तेले हैं पहले से पाँटा मन ली हूँ जिसमें मैं 1900 घ्राम आतना लेली हूँ दोसमें नमक दोसक अब मैं गैस पर लिट्टी ओवन रख रही हूँ फिर उस पर लिट्टी सेखने के लिए रख रही हूँ लाल होते ही समय समय पर पलट दे फिर ढख दे दस से पंदरा मिनट में लिट्टी रेडी हो जाएंगे पर समय समय पर उसे चेक करते रहें कि वो लिट्टी जादा जर्ल ना जाएंगे लाल होने पर लिट्टी निकालने फैनली मेरी गर्मा गरम लिट्टी तयार हो गई है जिसको मैं अपनी फैमिली के साथ चटनी और घी के साथ सर्व कर रही हूँ आप भी इसे घर पे ट्राइ करके देखें और मेरे स्वाधिस्ट रेसिपी को के लिए चैनल को सस्क्राइब करें